हाय फ्रेंड्स, तो कैसे आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। आज हम आपको बना के दिखाएंगे एक पावरफुल spot welding machine. आपने देखा होगा किसी किसी ने इसको बनाया है, 600-700 रुपये खर्चा आया है, लेकिन हम इसको बहुत ही कम प्राइस में बनाने की कोशिश करेंगे। 60 या 70 रुपये हमें खर्च होंगे। देखिए, उसके लिए हमें चाहिए एक 12 0 12 का ट्रांसफार्मर और चार सिक्स ए फोर की डायोड और दो capacitor सत्तालीस सौ माइक्रोफैराड पैंतीस वोल्ट का। अगर आपने मेरे previous video नहीं देखा है तो मैं इस ब्रिज रेक्टिफायर का यूज़ किया था, उसमें आप शायद उसमें जाके देख सकते हैं इसको, और मेरे चैनल को भी एक बार विजिट कर देना। अब हम इस लकड़ी के गुटके के ऊपर इस ट्रांसफार्मर को लगाएंगे। हम इसे एकदम फिक्स नहीं लगाएंगे, हम इसके ऊपर ग्लू गन की मदद से इसको लगाएंगे। देखिए मैं कैसे इसको ग्लू गन की मदद से लगाता हूँ। पहले हम इसको पेंसिल से मार्क कर लेंगे कि कितना दूर ही हमें कितना ग्लू गन लगाना है। ज़्यादा लगाएंगे तो हमारा ग्लू गन वेस्ट होगा, और आपको पता ही है गाइस मैं बहुत गरीब हूँ, इसलिए जितना हो सके कम खर्च में हम इसको बनाएंगे। चलिए अब मैं इसको यहाँ पे बैठा देता हूँ। देखिए अब हम लेंगे दो capacitor जो मैंने आपको दिखाया था, सैंतालीस सौ माइक्रोफैराड, फोर थाउजेंड सेवन हंड्रेड का माइक्रोफैराड है, पैंतीस वोल्ट का। इसके ऊपर हम ग्लूगन लगा के इस तरह से दोनों को लगा देंगे। एक का नेगेटिव ट्रांसफार्मर की तरफ होगा और दूसरे का पॉजिटिव ट्रांसफार्मर की तरफ होगा। मैंने आपको पहले ही बताया था कि इसका जो बड़ा वाला लेग होता है वो होता है पॉजिटिव और जो छोटा वाला होता है वो होता है नेगेटिव। इसलिए हम इसका एक पॉजिटिव और नेगेटिव सामने की तरफ रखेंगे और इसको हम इस तरह का एल की तरफ मोड़ लेंगे, एक दूसरे की तरफ मोड़ लेंगे। देखिए इस तरह से, और हम इस पर वेल्डिंग कर देंगे। वेल्डिंग नहीं, सॉरी सोल्डरिंग। देखिए गाइस, ये मैं सोल्डरिंग मैंने नया लिया है सिक्सटी वाट का। ये मुझे कम से कम ढाई सौ, कम से कम टू फिफ्टी का मिला है। बहुत ही मस्त काम करता है ये। चलिए अब मैं इसका बाद वाला कनेक्शन आपको बताता हूँ। इसके बाद क्या करना है, पहले आपको इसे अच्छे से सोल्डरिंग कर देना है। अब हम बारह जीरो बारह का जो बीच वाला ज़ीरो होता है, ज़ीरो वाला वायर जिससे बारह का हमें बारह वोल्ट मिलता है, वो हम इसमें जोड़ देंगे। वो हम इस दोनों जो अभी जोड़ा उसमें जोड़ देंगे capacitor के प्लस और माइनस में। हम इस capacitor को, हम इस capacitor दोनों को पैरेलल में कनेक्शन किया है अभी। अब देखिए जो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर से दो, दो वायर आता है उसको हम काट लेंगे, छोटा कर लेंगे और इसके ऊपर से छील लेंगे इस तरह से। अभी देख लीजिए ये दोनों वायर है।
इसके जो पॉजिटिव वाला है यानी दोनों सिल्वर जिस तरह से है वो होता है पॉजिटिव और दोनों ब्लैक की तरफ नेगेटिव। मैंने आपको पहले वीडियो में बताया था। इसलिए जो पॉजिटिव वाला है ये ब्रिज रेक्टिफायर का, वो हम capacitor की पॉजिटिव में जोड़ेंगे। देखिए जो बड़ा वाला लेग होता है वो पॉजिटिव होता है, मैंने पहले ही बताया आपको। इसलिए जो बड़ा वाला लेग है उसमें हम दो सिल्वर कलर की लाइन से जो वायर आता है उससे जोड़ेंगे ब्रिज रेक्टिफायर का, और जो ब्लैक कलर का दो है उससे जो निकलता है वो है नेगेटिव, हम capacitor के नेगेटिव में जोड़ेंगे जो छोटा वाला लेग होता है। आप इसमें अड़सठ सौ माइक्रोफैराड का भी capacitor यूज़ कर सकते हैं। जितना बड़ा आप capacitor लोगे उतना अच्छा ये वेल्डिंग काम करेगा। ये और हाँ, एक बात कि अगर आप capacitor की कैपेसिटी माइक्रोफैराड भी ज़्यादा लोगे तो आपका Transforma भी हाई एम्पेयर का होना चाहिए। मेरे पास दो है, आपको तीन पाँच वैसा एम्पेयर का Transforma आपको लगेगा। देखिए हमारा कनेक्शन हो गया है अभी। अभी हम इसके ऊपर यहाँ से टेप की मदद से, पीवीसी टेप की मदद से चिपका देंगे। चलिए जल्दी से हम इसको ऊपर टेप की मदद से चिपका देते हैं। इसके बॉडी में अगर एक डायोड का कोई भी सिरा टकराएगा तो कुछ नहीं होगा, क्योंकि ये शॉक प्रूफ होता है Transforma, ऊपर बॉडी नहीं आती, करंट नहीं आती, इसलिए इसका कोई काम नहीं है। देखिए चलिए मैं आपको अब कनेक्शन बता देता हूँ जूम करके। देखिए हमारा जो बारह ज़ीरो बारह का बीच वाला ज़ीरो वायर है वो मैंने दोनों capacitor के प्लस और माइनस को एक साथ करके उसको जोड़ दिया है, और जो ब्रिज रेक्टिफायर का चार डायोड की दोनों सिरा से प्लस और माइनस निकला है वो मैंने दोनों capacitor के प्लस और माइनस में जोड़ दिया है। देखिए माइनस वाला है, ये मैंने capacitor के माइनस में जोड़ा है, और ये प्लस वाला मैंने प्लस में जोड़ा है। चाहिए आप इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। वैसे मैं आपको यहाँ पे ड्राइंग करके अभी इसका डायग्राम बता देता हूँ। देखिए मैं आपको आपके आपके सामने ही ड्राइंग करके आपको बता देता हूँ कैसे काम करता है। ये है हमारा capacitor दो। देखिए मैं आपको इजी तरीके से बताना चाहता हूँ। देखिए इसका दो नॉब और इस capacitor का दो नॉब, ये प्लस है और इसका ये माइनस, इसका ये माइनस, इसका ये प्लस। अब हमारा तीन वायर आता है Transforma के, बारह बारह और बीच का ज़ीरो Transforma का आता है। देखिए कैमरे की मदद से आपको लो जो Transforma का सिग्नल लोग ग्राफ दिखाएगा ड्राइंग में। अब हम इस प्लस माइनस को एक साथ जोड़ के बीच वाला ज़ीरो इसमें जोड़ देंगे और जो एक तरफ का बारह आता है उसके आगे हमें ब्रिज रेक्टिफायर लगाए हैं, चार डायोड का, फोर ए फोर का, six four A four, sorry guys six A four, six ampere का डायोड लगाया हमने। अब हम डायोड में दो एसी वाले सॉकेट में बारह का बारह का देंगे और दोनों में से प्लस और माइनस से हम इस capacitor में जोड़ देंगे और इस दोनों में से हमें आउटपुट मिलेगा जो हम वेल्डिंग के लिए यूज़ करेंगे। I hope guys कि आपको ये समझ में आ गया है, और अगर समझ में आ गया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर देना। मैं आपके लिए ऐसे अमेजिंग फैक्ट और गजब गजब चीज़ बनाता रहूँगा। अब हम लेंगे दो मल्टीमीटर का दो नॉब, और नॉब का जो पीछे वाला सिरा है वो हम इससे काट लेंगे, काट की मदद से काट देंगे। आप इसके मोटा गेज का भी वायर यूज़ कर सकते हैं और इस दोनों को हम बाद में किसी प्रोजेक्ट में काम लगाएंगे, क्योंकि कोई भी चीज़ कबाड़ा नहीं होता, उससे हम कुछ ना कुछ बना सकते हैं। देखिए अब हम इसको छील लेंगे। देखिए इस तरह से आपको ब्लैक को भी छील लेना है। और वैसे गाइस अगर आप इस चैनल में मेरा अनबॉक्सिंग का वीडियो भी देखना चाहते हो तो मैंने Soldering Iron, ड्रिल मशीन सब कुछ ख़रीदा है, उसका भी अनबॉक्सिंग मैं करूँगा अगर आप चाहते हो तो। और मुझे बहुत कम प्राइस में ही ये ड्रिल मशीन और Soldering Iron मिला है, जो मैं अगर आप बोलोगे तो मैं इसका वीडियो भी लाऊंगा। देखिए अब इसका तो पॉजिटिव नेगेटिव कोई आउटपुट सा कुछ नहीं होता, आप कोई भी लगा सकते हो, क्योंकि हम इससे कोई सप्लाई नहीं चलाएंगे, हम इससे spot welding करेंगे, इसलिए आप किसी को भी पॉजिटिव और नेगेटिव मान सकते हो। और सोल्डरिंग करने के लिए पेस्ट बहुत ज़रूरी है, पेस्ट लगाएंगे तो अच्छे से सोल्डरिंग होगा। चलिए अब हम इसको प्लस में सोल्डरिंग करते हैं। प्लस माइनस का कोई ध्यान रखने वाली बात नहीं है, क्योंकि आप इसको किसी भी लगा, किसी में भी लगा सकते हैं।
देख लीजिए सोल्डरिंग का काम ख़त्म हो गया और हमारा एक गैजेट बन के रेडी हो गया है। अब मैं आपको इसे सीधा डायरेक्ट प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा, कोई कटवट नहीं होगा गाइस, आप जो भी होगा आपके सामने होगा। और सबसे बढ़िया होगा अगर आप इस नॉब की जगह कोई कॉपर का मोटा वायर लगाएंगे तो बहुत ज़्यादा होगा, ज़्यादा अच्छा होगा। चलिए मेरे पास एक ब्लेड है, आप इसको ध्यान से यूज़ करना। मैंने दोनों को तोड़ लिया है बीच से, क्योंकि हमारे पास इतना पैसा नहीं है कि हम दो ब्लेड का यूज़ कर सके गाइस। चलिए मैं अभी इसका पावर आपको दिखाता हूँ। देखिए एक के ऊपर एक रखेंगे और अभी आप देखना इसका कैसा पावर आ रहा है। आप Transforma को ऑन करके भी कर सकते हो, ऑफ करके भी। मैंने अभी ऑन करके करा है, इससे कोई दिक्कत नहीं है। देखिए एकदम इस पर का उस पर छेद हो रहा है, जा रहा है अभी। बहुत पावरफुल spot welding मशीन है ये। देखिए जो भी है आपके सामने है। देखिए मेरा नौ भटक रहा है इसमें, इतना पावर है इसमें। देखिए अच्छी तरह से चिपक गए हैं अभी। चलिए आप इसे खोल के दोबारा से ट्राई करते हैं इसमें। ये कैसे छेद हो रहा है इसमें, देखिए इसका पावर देखिए। ये देखिए दोनों ब्लेड का क्या हाल किया है अभी, इस पार से उस तरफ दिखाई दे रहा है अभी। अब हम इस लेंगे Transforma का जो फिर अंदर का पत्ती होती है वो बहुत ही हेवी पत्ती है। देखिए क्या हुआ, देखिए एकदम छेद ही कर दिया इसने। देखिए क्या, देखिए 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 कितना मस्त काम कर रहा है गाइस ये। I hope guys कि आपको वीडियो पसंद आई है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।